दोस्त चिंटू, यहाँ अकेले बैठे हुए आप क्या कर रहे हैं?
कुछ भी नहीं, बस ठंडी हवा खा रहा था। आइए, आप भी बैठिए।
तो चिंटू, क्या आप एक कहानी सुनना चाहेंगे?
जी, ज़रूर, क्यों नहीं? मुझे कहानी सुनना तो बहुत पसंद है।
तो हम आज आपको सुनाते हैं एक कहानी Tote ki dosti.
जी, सुनाइएगा।
मेरा दोस्त सोनू है, उसके घर के पास एक बाग था। वह रोज बाग में खेलने जाता था।
बाग में खेलना तो मुझे भी बहुत पसंद है।
तो वहां पर आम के कई पेड़ थे और पेड़ों पर आम भी आ गए थे और आम पकने भी लगे, जिसकी वजह से आम की खुशबू पूरे बाग में फैल गई। सोनू का मन भी आम खाने को हुआ तो वह एक पेड़ के पास पहुंचा।
फिर क्या हुआ?
पेड़ पर रहता था एक तोता। उसने सोनू को देख लिया और तोते ने कुछ आम नीचे गिरा दिए। सोनू ने मजे से आम खाए।
अरे वाह, ये तो बहुत अच्छा हुआ।
इस प्रकार सोनू की तोते से दोस्ती हो गई। अब तोता तो हर रोज चोंच मारकर आम गिराता है और सोनू मजे से अब आम खाता है।
तब तो सोनू की बल्ले बल्ले हो गई।
हाँ दोस्त, पर सोनू भी तोते के लिए रोज हरी मिर्च लेकर आता है। इस तरह उन दोनों की दोस्ती चल निकली। तो बताइए मेरे दोस्त, आपको ये कहानी कैसी लगी?
जी, कहानी बहुत मज़ेदार थी और मुझे भी पशु पक्षियों की दोस्ती बहुत पसंद है। पर इससे मुझे ये भी जानने को मिलता है कि अगर कोई आपकी मदद कर रहा हो तो आपको भी उसकी मदद करनी चाहिए।